नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के पारा शिक्षकों का बढ़ेगा मानदेय, शिक्षा मंत्री। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने पारा शिक्षकों का मानदेय में एक बार फिर एक मुश्त वृद्धि होने का आश्वासन दिया है। उन्होंने Jharkhand राज्य सहयोगी सामुदायिक मोर्चा के प्रतिनिधिमंडल को आश्वासन देते हुए कहा है कि तत्काल में पारा शिक्षकों को इतना मानदेय जरूर मिलेगा कि उनके परिवार का भरण पोषण ठीक से हो सके। प्रतिनिधिमंडल ने सी टेट को जे टेट की तरह मान्यता देने तथा टेट विसंगति दूर करने की मांग की है। इस पर मंत्री ने कहा है कि अधिकारियों की लापरवाही के कारण टेट विसंगति हुई है, जिसे शीघ्र दूर कर लिया जाएगा। उन्होंने अनुकंपा के प्राविधान को भी शीघ्र सरल किए जाने की जानकारी देते हुए कहा है कि पारा शिक्षकों को ईपीएफ का लाभ देने के लिए फाइल बढ़ गई है। प्रतिनिधिमंडल ने वर्तमान नियमावली में सुधार की भी मांग की, जिस पर मंत्री ने विचार करने का आश्वासन दिया। वहीं प्रतिनिधिमंडल में विनोद बिहारी महतो, विनोद तिवारी तथा सुशील पांडे शामिल थे। Ranchi में इकसठ हजार मामलों का निपटारा। Jharkhand राज्य विधिक सेवा प्राधिकार के कार्यपालक अध्यक्ष के निर्देश पर Ranchi सिविल कोर्ट में शनिवार को राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया गया। इसमें इकसठ हजार से अधिक मामलों का निपटारा किया गया। इस दौरान सात पीड़ितों के बीच पच्चीस हजार रुपये का मुआवजा की राशि भी वितरित की गई। राष्ट्रीय लोक अदालत के सफल आयोजन के लिए न्यायिक दंडाधिकारियों के लिए तेईस बेंच एवं कार्यपालक दंडाधिकारियों के लिए उन्नीस बेंच का गठन किया गया था। सरना धर्म कोड के लिए दिल्ली के जंतर मंतर पर प्रदर्शन। Jharkhand स्थापना दिवस से पहले सरना धर्म कोड की मांग को लेकर विभिन्न आदिवासी संगठनों ने देश की राजधानी नई दिल्ली में जंतर मंतर पर महाधरना दिया। राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान के तहत विभिन्न राज्यों के हजारों आदिवासी इस प्रदर्शन में शामिल हुए। संगठनों ने राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, जनजातीय मामलों के मंत्री, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया को सरना धर्म कोड की स्वीकृति देने और जनगणना पत्र में पृथक कोड के रूप में अधिसूचित करने के लिए ज्ञापन सौंपा। आदिवासियों की मांग है कि देश में हिंदू, सिख, ईसाई, मुस्लिम के लिए जब अलग अलग कोड की व्यवस्था है तो आदिवासियों के लिए क्यों नहीं। आदिवासियों की वर्षों पुरानी मांग को तत्काल स्वीकार किया जाना चाहिए। सरायकेला में उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान पर बोले cm Hemant. Jharkhand के cm Hemant सोरेन ने सरायकेला में आयोजित सरकार आपके द्वार कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि सरकार ने राज्य के इतिहास में एक नया अध्याय जोड़ा है। Jharkhand के मूलवासियों आदिवासियों को सशक्त पहचान देने के लिए उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान और सरना धर्म कोड को लागू किया गया है।
सरकार ने दोनों विधेयक को विधानसभा से पारित करवाकर नौवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए केंद्र सरकार को भेजा है, ताकि यहाँ के ओबीसी को आरक्षण, मूलवासियों आदिवासियों को उन्नीस सौ बत्तीस की पहचान और सरना धर्म कोड मिल सके। सरायकेला में नए अनुमंडलीय कार्यालय भवन, मॉडल डिग्री कॉलेज खरसावां एवं मॉडल डिग्री कॉलेज की सौगात दी गई। राष्ट्रपति पर टिप्पणी करने वाले मंत्री को बर्खास्त करे ममता। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और आदिवासी मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से मांग की है कि वह अपने उस मंत्री को बर्खास्त करे जिन्होंने महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के खिलाफ अभद्र टिप्पणी की है। पश्चिम बंगाल सरकार के मंत्री अखिल गिरी के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को लेकर की गई टिप्पणी के बाद राजनीतिक विवाद खड़ा हो गया है। बता दें, अखिल गिरी की टिप्पणी पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पर अभद्र टिप्पणी घोर निंदनीय है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को ऐसे नेता को तुरंत अपने मंत्रिमंडल से बर्खास्त करना चाहिए। इसके लिए मंत्री को आदिवासी समाज और देश से माफी मांगनी चाहिए। अमिताभ बच्चन के साथ हॉट सीट पर बैठे Jharkhand के सार्थक पंडा। अमिताभ बच्चन के साथ कौन बनेगा करोड़पति के हॉट सीट पर बैठकर Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले के गालूडीह के सार्थक पंडा तीस वर्षीय ने छह लाख चालीस हजार रुपये जीतकर कीर्तिमान स्थापित किया है। दरअसल तेईस अक्टूबर को सार्थक पंडा का साक्षात्कार मुंबई में हुआ था। वह अपनी पत्नी शुभ्रा पंडा के साथ कोलकाता से फ्लाइट से मुंबई पहुंचे थे। सिलेक्शन होने के बाद एक नवंबर को वे हॉट सीट पर बैठे और इसकी शूटिंग हुई। ग्यारह नवंबर को सोनी टीवी पर रात नौ बजे इसका सीधा प्रसारण किया गया। बता दें, पूरे परिवार समेत इलाके में खुशी का माहौल है। Ranchi में बस व ट्रक के टक्कर में तीन की मौत और पैंतीस यात्री से ज़्यादा जख्मी। खरसीदाग ओपी क्षेत्र स्थित ring road bridge Ford school के समीप तुपुदाना चौक की ओर आने वाले मोड़ पर शनिवार की शाम चार बजे J H zero one A A सैंतीस अठारह और ट्रक ओ डी जीरो दो एम बी तिरासी बयासी में जोरदार टक्कर हो गई। इसमें तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है। तीनों मृतकों का नाम खूंटी निवासी पूर्व सैनिक कोमल भुइयां, जीतू पाहन और एक अन्य हैं। इसके अलावा पैंतीस लोग घायल हुए हैं, जिसमें बारह लोगों को गंभीर चोटें आई है। पुलिस ने तीनों मृतकों के शव को पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेज दिया है। रविवार को तीनों के शव का पोस्टमार्टम होने के बाद स्वजनों के हवाले किया जाएगा। पुलिस का कहना है कि भोली यात्री बस खदगड़ा से प्रतिदिन तपकरा जाती है। ट्रक नामकुम की ओर से जा रहा था। बस का चालक काफ़ी तेज गति में था। पुलिस ने दोनों गाड़ियों को जब्त कर लिया है। ट्रक में सब्जी लोड था।
जैक के सदस्यों के चयन के लिए पुराना विज्ञापन रद्द। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के सदस्यों के चयन के लिए जून 2020 में ही आवेदन मांगे गए थे, लेकिन दो वर्ष से अधिक समय में भी सदस्यों का चयन नहीं हो पाया। अब विभाग ने जून 2020 में जारी विज्ञापन को रद्द कर नए सिरे से विज्ञापन जारी कर आवेदन आमंत्रित किए हैं। छह श्रेणी में कुल ग्यारह सदस्यों का चयन होना है। विभाग ने ग्यारह सदस्यों के लिए चयन के लिए आठ दिसंबर तक आवेदन मांगे हैं। ईडी जांच से बचने के लिए अफसरों ने कराया हवन। मुख्यमंत्री आवास के समीप कांके रोड स्थित उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के कार्यालय में शनिवार को वैदिक मंत्रोच्चारण के बीच हवन पूजन का कार्यक्रम संपन्न हुआ। यह हवन चर्चा का विषय बना हुआ है। बता दें, वर्ष 2018 में उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग अपने पुराने भवन से जब नया भवन में शिफ्ट हुआ था, तब भी इस तरह की पूजा पाठ नहीं हुआ था। भवन शिफ्ट होने के चार साल के बाद उत्पाद विभाग को सुख, समृद्धि व शांति की याद आई और हवन करवाया गया। उत्पाद विभाग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा है कि नए भवन में आने के बाद अब तक पूजा पाठ नहीं हुआ था, यह वर्षों से लंबित था, जिस पर विचार चल रहा था। नगर निकाय चुनाव दिसंबर में। Jharkhand निर्वाचन आयोग ने अगले माह दिसंबर में नगर निकाय चुनाव करने की तैयारी पूरी कर ली है। इस माह कभी भी इसकी घोषणा हो सकती है। राज्य निर्वाचन आयुक्त डीके तिवारी ने शनिवार को सभी जिलों में चुनाव तैयारियों की समीक्षा सभी उपायुक्त सह जिला निर्वाचन पदाधिकारियों तथा पुलिस अधीक्षकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की है। इस क्रम में उन्होंने सभी उपायुक्तों को तैयारी दुरुस्त रखने तथा नियमों का अध्ययन का सावधानीपूर्वक चुनाव संपन्न कराने को तैयार रहने का सुझाव दिया। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में नगर विकास विभाग के सचिव विनय चौबे, एडीजी अभियान संजय लाटकर, गृह विभाग के अपर सचिव प्रदीप तिग्गा व अन्य अधिकारी भी शामिल हुए। Jharkhand का अफसर बेचता था निजी कंपनियों का प्रोडक्ट। निजी कंपनियों के उत्पादन बेचने वाले गिरिडीह के तत्कालीन जिला शिक्षा अधीक्षक अरविंद कुमार के विरुद्ध विभागीय कार्रवाई चलेगी। राज्य सरकार ने इन्हें पदीय गरिमा का उल्लंघन करने, सरकारी सेवा में रहते व्यावसायिक कार्य करने, निजी कार्य हेतु सरकारी मशीनरी व पद का दुरुपयोग करने तथा शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार में बाधक बनने का दोषी पाया है। अब इन पर दंड लगाने के लिए विभागीय कार्रवाई चलाने का निर्णय लिया गया। बता दें, गिरिडीह के तत्कालीन जिला शिक्षा अधीक्षक के विरुद्ध एक निजी कंपनी के प्रोडक्ट को शिक्षकों व कर्मियों के बीच बेचने तथा प्रोडक्ट खरीदने के लिए उन पर दबाव डालने की शिकायत स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को मिली थी। Jharkhand में जमीन सर्वे के बारे में विशेषज्ञों का राय। Jharkhand में जमीन का अंतिम सर्वे वर्ष 1932 में हुआ था। उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ बयासी के सर्वे को वर्ष उन्नीस सौ बयासी में तत्कालीन बिहार सरकार ने रद्द कर दिया था।
आज़ादी के बाद राज्य में अंतिम सर्वे सेटलमेंट सिर्फ सिंहभूम क्षेत्र में 1960 से उन्नीस के बीच हुआ था। वहीं अन्य क्षेत्रों में 1932 से पहले ही सर्वे सेटलमेंट हुआ था। आज़ादी के पहले पश्चिमी सिंहभूम में 1913 से उन्नीस तक के बीच पहला रिवीजन सर्वे हुआ था। इसके बाद Ranchi, खूंटी, सिमडेगा, गुमला और लोहरदगा में उन्नीस सौ सत्ताईस से उन्नीस सौ पैंतीस के बीच रिवीजन सर्वे हुआ था। वहीं पूर्वी सिंहभूम में उन्नीस सौ चौंतीस से उन्नीस सौ अड़तीस, सरायकेला खरसावां में उन्नीस सौ अंठावन से उन्नीस सौ पंचानवे के बीच तथा हजारीबाग, चतरा, कोडरमा, गिरिडीह और रामगढ़ में वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में पहला रिवीजन हुआ था। Hemant सरकार कोयला व बालू लूट में लिप्त बीजेपी। Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ नारे के साथ प्रदेश भाजपा के आह्वान पर शनिवार को झरिया प्रखंड के कार्यकर्ताओं ने भाजपा प्रदेश कार्य समिति सदस्य रागिनी सिंह के नेतृत्व में रैली निकाली। इससे पूर्व कतरास मोड़ स्थित सिंह मेंसस कार्यालय पर भाजपाइयों का जुटान हुआ। यहां से कार्यकर्ता पैदल मार्च करते हुए अंचल कार्यालय पहुंचे। रैली में सांसद पीएन सिंह, जिला अध्यक्ष चंद्रशेखर सिंह, पूर्व मेयर चंद्रशेखर अग्रवाल समेत कई नेता मौजूद रहे। कार्यक्रम के दौरान रागिनी सिंह ने कहा है कि Jharkhand को बचाने के लिए भाजपा के एक एक कार्यकर्ता सजग प्रहरी की भूमिका निभा रहे हैं। जनता को भी जागरूक होने की आवश्यकता है। Jharkhand के पूर्व मंत्री समरेश सिंह की तबीयत बिगड़ी। Jharkhand के पूर्व मंत्री सह बोकारो के पूर्व विधायक समरेश सिंह की तबीयत शनिवार को अचानक खराब हो गई। उन्हें जल्दबाजी में बोकारो जनरल अस्पताल के सीसीयू वार्ड में भर्ती कराया गया, जहां से उन्हें Ranchi स्थित मेदांता रेफर कर दिया गया। पूर्व मंत्री समरेश सिंह लंबे समय से बीमार चल रहे हैं। चिकित्सकों का कहना है कि फिलहाल उनकी हालत स्थिर है। समरेश सिंह की उम्र इक्यासी वर्ष से अधिक हो चुकी है। उनके अस्पताल में भर्ती होने की सूचना मिलने पर बोकारो विधायक बिरंची नारायण समेत कई सामाजिक व राजनीतिक कार्यकर्ता बीजीएच पहुंचे और उनसे मुलाकात की। ओ पॉजिटिव ग्रुप के मरीज को धनबाद मेडिकल ने बी पॉजिटिव चढ़ाया। शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में भारी लापरवाही उजागर हुई है। यहां मेडिकल वार्ड में भर्ती जॉन्डिस के एक मरीज गिरिडीह के चैताडीह निवासी बत्तीस वर्षीय इमादुद्दीन अंसारी को अस्पताल के कर्मियों ने ओ पॉजिटिव की जगह बी पॉजिटिव ग्रुप का ब्लड चढ़ा दिया। बता दें, मामले का पता चलने के बाद शनिवार की दोपहर मरीज के घर वालों ने ब्लड बैंक में जाकर हो हंगामा शुरू कर दिया। पहले तो ब्लड बैंक वाले ने अपनी इस गलती को सही साबित करने की कोशिश की, लेकिन जब अलग अलग ब्लड ग्रुप की रिपोर्ट देखी तब पता चला कि मरीज का ब्लड ग्रुप ओ पॉजिटिव है। ब्लड बैंक में जांच के दौरान कर्मियों की लापरवाही से बी पॉजिटिव लिख दिया गया था। इसके बाद ब्लड बैंक के कर्मचारियों के भी होश उड़ गए।
उन्नीस सौ बत्तीस का बिल पारित करवाए भाजपा मुख्यमंत्री। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के दूसरे चरण में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शनिवार को सरायकेला आए थे। उन्होंने कहा है कि 11 नवंबर अब Jharkhand के लिए ऐतिहासिक दिन बन गया है। इस दिन राज्यवासियों को उन्नीस सौ बत्तीस खतियान और ओबीसी आरक्षण की सौगात मिली है। मुख्यमंत्री ने विपक्षी भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा है कि अब वे धरना प्रदर्शन छोड़ केंद्र से यह बिल पारित कराने में सहयोग करे। सरायकेला खरसावां जिला मुख्यालय सरायकेला स्थित बिरसा स्टेडियम में आते ही संथाली भाषा में लोगों का अभिवादन करते हुए कहा है कि हमारा उद्देश्य ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत कर सभी परिवार को रोजगार देना है। देवघर गोलीकांड मामले में नौ अपराधी गिरफ्तार। आठ नवंबर को दिल मांगे मोर ढाबा के संचालक सह जमीन कारोबारी कर्ण कोल निवासी पप्पू ठाकुर पर गोली चलाने के मामले में पुलिस ने मुख्य सरगना जिला बदर जितेंद्र कुमार उर्फ बाबा परिहस्त को धनबाद के निरसा से गिरफ्तार किया है। उसके साथ देवघर पुलिस ने धनबाद पुलिस के सहयोग से लक्ष्मीपुर चौक निवासी राहुल मिश्रा उर्फ बिट्टू व शिवगंगा लेन निवासी अंकित झा उर्फ ब्रूसली को गिरफ्तार किया। वहीं इसी मामले में कुंडा थाना की पुलिस ने कोलकाता से बिलासी टाउन मोहल्ला निवासी अभिषेक भारद्वाज, सोलौटांड निवासी से ऋतिक सिंह आदि को गिरफ्तार किया है। पाकुड़ में एक साथ 108 दूल्हे का सजा सेहरा। पाकुड़ शहर के शिव शीतला मंदिर प्रांगण में शनिवार को 108 गरीब बेटियों का सामूहिक विवाह संपन्न हुआ, जहां एक साथ 108 दूल्हे के सिर सेहरा बांधकर पहुंचे थे, जबकि मंदिर परिसर में इतनी ही दुल्हनें अपने दूल्हे के इंतजार करती दिखी। मौके पर पहुंचे पूर्व केंद्रीय मंत्री सह सांसद जनार्दन प्रसाद सिंगरीवाल समारोह में पहुंच नव विवाहित जोड़े को आशीर्वाद दिया। इस सामूहिक विवाह समारोह का आयोजन IAC electrical private limited Kolkata, BD Gandodila malaria trust Kolkata, Baidyanath Seva Sangh charitable trust की ओर से कराया गया। राष्ट्रपति की सुरक्षा एनएसजी संभालेंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के दो दिवसीय Jharkhand दौरे को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जा रहे हैं। इसी क्रम में शनिवार को एनएसजी ने Ranchi में आयोजित कार्यक्रम स्थल की सुरक्षा व्यवस्था की कमान संभाल ली है। एनएसजी का एंटी ड्रोन सिस्टम भी खूंटी के उलिहातू में इंस्टॉल किया गया। खूंटी का उलिहातू नक्सल प्रभावित क्षेत्र है, इस कारण राष्ट्रपति की सुरक्षा को लेकर एंटी ड्रोन सिस्टम को तैनात किया गया है। वहीं दूसरी ओर Ranchi रेंज के डीआईजी अनीश गुप्ता के नेतृत्व में पंद्रह आईपीएस अधिकारी सुरक्षा व्यवस्था की कमान संभालेंगे। खतियान और आरक्षण नीति के मामलों में नियमों का पालन नहीं, रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान और आरक्षण नीति दोनों ही मामलों में नियमों का पालन नहीं किया गया।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जानते हैं कि उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू नहीं हो सकता है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विधानसभा में कहा था, यदि आप कानून के जानकार हैं तो खतियान के आधार पर कभी भी नियोजन नीति नहीं बन सकता। कभी भी खतियान के आधार पर नियोजन नीति बनेगा तो कोर्ट उसे तुरंत खत्म कर देगा। वहीं स्थानीय नीति लागू करना होता तो इसे केंद्र के पास भेजने की आवश्यकता नहीं थी। सातवीं अनुसूची में संविधान राज्य को स्थानीय नीति परिभाषित करने का अधिकार देता है। वित्त रहित शिक्षा कर्मियों की सेवा शर्त नियमावली पर मुख्यमंत्री गंभीर। Jharkhand के वित्त रहित शिक्षा कर्मियों की सेवा शर्त नियमावली पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गंभीर है। मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का ने शिक्षा विभाग को पीत पत्र लिखकर मामले पर आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश दिया। मुख्यमंत्री ने Jharkhand विधानसभा में मार्च 2020 में ही सेवा शर्त नियमावली बनाने का आश्वासन दिया है। ऐसे में ढाई साल से अधिक का समय बीतने पर भी कार्रवाई नहीं होने पर नाराजगी जताई है। इस मामले को लेकर कांग्रेस विधायक दीपिका पांडे सिंह ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखा था। उन्होंने मुख्यमंत्री से अपील की थी कि वित्त रहित शिक्षकों व शिक्षाकर्मियों की सेवा शर्त नियमावली बनाकर उन्हें सरकारी सेवक के तर्ज पर वेतनमान दिया जाए। झारखंडियों के हक और अधिकार के पक्ष में है स्थानीय नीति। नीलकंठ सिंह मुंडा। पूर्व ग्रामीण विकास मंत्री सह खूंटी विधायक नीलकंठ सिंह मुंडा ने शनिवार को मुरहू में स्थानीय नीति और आरक्षण के मुद्दे पर अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा, भारतीय जनता पार्टी आरंभ से ही Jharkhand के लोगों को अपना हक और अधिकार देने को लेकर पक्षधर है, जिसके कारण ही पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने अलग Jharkhand राज्य देकर यहाँ के लोगों के हित और अधिकार दिलाने का कार्य किया। वहीं एनडीए के कार्यकाल में भी हमने आरक्षण उन्नीस सौ बत्तीस खतियान लागू करने की पहल की थी, लेकिन हाई कोर्ट ने इस पर रोक लगा दी थी। हेमंत सरकार केवल लोगों को बरगलाने का कार्य कर रही है, यह सरकार भ्रष्टाचार की सरकार है। रघुवर दास का दावा, हेमंत सरकार जा रही और भाजपा आ रही। पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने दावा किया है कि हेमंत सोरेन सरकार जा रही है और भाजपा सरकार आ रही है। रघुवर दास शनिवार को dumka में पत्रकारों के साथ बातचीत कर रहे थे। जब पत्रकारों ने उनसे पूछा कि यह राजनीति उलटफेर कब तक होगा तो उन्होंने कहा है कि इंतजार कीजिए। उन्होंने कहा कि हेमंत सरकार बिचौलियों, सिंडिकेट और माफियाओं के इशारे पर चलने वाली सरकार है। इसके आने के बाद से राज्य में खनिज संपदा की जमकर लूट हुई है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में बहन बेटियां भी असमत लूटी जा रही है, पर यह सरकार मूक दर्शक बनी है।
पुलिस ने होटल और लॉज खंगाला। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के दौरे को लेकर Ranchi पुलिस हाई अलर्ट पर है। इसी कड़ी में शनिवार की रात शहर के होटलों और लॉज को पुलिस ने खंगाला। वहीं राजधानी के सभी थाना क्षेत्रों में सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया। शनिवार की रात राजधानी के लगभग एक दर्जन होटलों को खंगाला गया। वहीं 200 से अधिक दोपहिया और चार पहिया वाहनों की चेकिंग की गई। बता दें, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand आगमन को लेकर राजधानी Ranchi पुलिस पूरी तरह से सतर्क मोड में है। मुख्यमंत्री का एससी एसटी कर्मचारी संघ ने जताया आभार। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से शनिवार को उनके कांके रोड Ranchi आवासीय कार्यालय में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति कर्मचारी संघ के प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की। प्रतिनिधिमंडल ने राज्य में उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीयता और नियुक्ति तथा सेवाओं में आरक्षण वृद्धि का विधेयक Jharkhand विधानसभा से पारित होने को लेकर मुख्यमंत्री के प्रति आभार व्यक्त किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.